gst सुपरफास्ट रिवीजन के अंदर मैं ca ved soni आज टॉपिक कवर करूंगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए और प्रैक्टिकल लाइफ के लिए भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसका नाम है block credit. सबसे पहले टॉपिक का नाम लिखते हैं block credit, जिस क्रेडिट को ब्लॉक कर दिया गया। अब तुम्हें क्रेडिट ही नहीं पता होगा तो block credit कैसे समझोगे? तो पहले सीखते हैं, पहले सीखते हैं क्रेडिट क्या होता है और क्रेडिट क्यों दिया जाता है। क्रेडिट का पूरा नाम है ITC. ITC input tax credit. Input मतलब जो मैंने इनपुट खरीदा उस इनपुट पे जो मैंने सामने वाले को टैक्स पे कर दिया और उसने जो गवर्नमेंट को जमा करवा दिया उसको बोलते हैं इनपुट टैक्स क्रेडिट, आईटीसी। ठीक है सर। वाई क्रेडिट, सबसे पहले सीखते हैं क्रेडिट क्यों दिया जाता है। अगर किसी इंटरव्यू में कहीं भी आपसे पूछा जाए वाई आईटीसी, आईटीसी क्यों दिया जाता है, तो आप एक लाइन में जवाब देंगे to avoid double taxation. Double taxation को अवॉइड करने के लिए क्रेडिट का कॉन्सेप्ट ने जन्म लिया था। अब डबल taxation कैसा है मैं एग्जांपल से समझाता हूं। मैंने किसी से कच्चा रबर खरीदा, कच्चा रबर खरीदा, रॉ मटेरियल खरीदा, मेरे लिए तो ये क्या बन गया इनपुट, लेकिन जिसने बेचा उसके लिए क्या था ये आउटपुट। इस बंदे ने मेरे को बेचा, मैं यहां सामान खरीद के लाया, कच्चा रबर लेके आया, मेरे लिए क्या बन गया इनपुट। मान लो इसने कच्चा रबर मेरे को दस हजार रुपए में बेचा और अठारह परसेंट मान लो gst का रेट था तो अठारह सौ रुपए इसने चार्ज कर लिए, तो ग्यारह हजार आठ सौ रुपए इसने मेरे से चार्ज करे। इस बंदे ने ग्यारह हजार आठ सौ का क्या किया होगा, दो काम, दस हजार रुपए तो इसने माल के अपनी जेब में रखे होंगे और अठारह सौ रुपए टैक्स के gst के नाम के जो लिए हैं वो इसने गवर्नमेंट को जमा करा दिए। सिंपल। ये इनपुट लेके मैं घर आ गया, ये कच्चा रबर लेके मैं घर आ गया और मैंने इस कच्चे रबर को मशीन में डाल के लेबर लगा के और इसे टायर बना दिया। क्या बना दिया, टायर। अब ये टायर मार्केट के अंदर मैंने सेल कर दिया और सेल जिस कस्टमर को किया उसको मैंने बीस हजार रुपए का टायर बेचा। मान लो फिर से gst का रेट, टायर पे gst का रेट अठारह परसेंट है, तो मैंने कस्टमर से छत्तीस सौ रुपए का gst चार्ज किया और टोटल कस्टमर से मैंने तेईस हजार छह सौ रुपए लिए। ध्यान से सुनना सारी बातों को। अब गवर्नमेंट फिर से भूखी लालची बन के कह रही है, ला मेरा छत्तीस सौ रुपए का क्रेडिट, मेरे नाम का gst लिया है, ला जमा करवा मुझे। तो मैं क्या बोलूंगा, गवर्नमेंट जी, गवर्नमेंट जी, इस इनपुट से ही ये टायर बना है, इस टायर के अंदर कच्चा रबर की वैल्यू इंक्लूड है, इस बीस हजार रुपए में ये दस हजार रुपए का जो कच्चा माल था उस वैल्यू इंक्लूड है, और इस दस हजार रुपए में ऑलरेडी टैक्स पे कर चुका हूं। अगर मैंने इस बीस हजार, पूरे बीस हजार पे दोबारा से टैक्स पे कर दिया, पूरा टैक्स पे कर दिया, तो ये वाला दस हजार दो बार टैक्स हो जाएगा। कितनी बार टैक्स हो जाएगा, दो बार टैक्स हो जाएगा, तो डबल taxation हो जाएगा। इनपुट से आउटपुट बनता है, इनपुट पे भी टैक्स दूं और आउटपुट पे भी टैक्स दूं, ये तो दो दो बार टैक्स हो गया। तब कॉन्सेप्ट बना था क्रेडिट का। अगर आपने आउटपुट पे टैक्स दे दिया, बड़े ध्यान सुनना, बेसिक प्रिंसिपल है आईटीसी का। अगर आपने आउटपुट पे टैक्स दे दिया गवर्नमेंट को, सीधा सीधा कंडीशन है, आप हमें सेल करके आउटपुट पे टैक्स जमा कराएं, जितना आपने इनपुट पे टैक्स पे कर रखा है उसकी आपको छूट मिल जाएगी। जैसे इस केस में गवर्नमेंट का टोटल कितना बनता था, पूरे टायर का कितना बनता था, छत्तीस सौ रुपए।
कितना हम ऑलरेडी पे कर चुके हैं? अठारह सौ रुपए। तो गवर्नमेंट को अब जब कितना जमा करा देना है? बैलेंस अठारह सौ रुपए गवर्नमेंट को जमा करा देना है। तो इसलिए आया था क्रेडिट का कॉन्सेप्ट। लेकिन लोगों को इसकी पूरी जानकारी है नहीं है, स्टूडेंट्स को इसकी पूरी जानकारी नहीं है। वो फोन करके सीधा बोलते हैं, सर हमने मोबाइल खरीदा है, जीएसटी वापस दिलवा दोगे? सर हमने गाड़ी खरीदी है, बिजनेस पर्पज के लिए गाड़ी खरीदी है, हम उससे डेली ऑफिस में जाया करेंगे आया करेंगे, अब तो गाड़ी का जीएसटी वापस मिल जाएगा। जी नहीं, बहुत सारी चीजों का क्रेडिट आपको नहीं मिलता। उसी कॉन्सेप्ट को बोलते हैं block credit. मैं सी ved soni आपको ए से लेके जेड तक के हंड्रेड परसेंट कॉन्सेप्ट सिखाऊंगा block credit के। आज की सिंगल वीडियो के बाद आपको पता लग जाएगा किसका क्रेडिट बुक करना है और किसका क्रेडिट बुक नहीं करना है। चलिए करते हैं start topic block credit. Section की अगर बात करूं तो सेक्शन 17 सबसेक्शन 5, मेरी तो ये आदत है, आप याद करें तो ना चाहे ना करें। सेक्शन 17 गवर्न करता है block credit को। टॉपिक का नाम है ब्लॉक। ब्लॉक कर दिया भाई, ये क्रेडिट आपको नहीं मिलेगा। सबसे पहले और सबसे इंपॉर्टेंट चीज कवर करते हैं, लोग मोटर व्हीकल बड़े खरीदते हैं, गाड़ियां खरीदते हैं, ट्रैक्टर खरीदते हैं, जेसीबी खरीदते हैं, ट्रक खरीदते हैं, बस खरीदते हैं और फिर पूछते हैं जीएसटी वापस मिलेगा या नहीं मिलेगा। इस कंप्लीट कॉन्सेप्ट को मैं तीन भागों में बांटता हूं। मोटर व्हीकल तीन प्रकार के हो सकते हैं, बड़े ध्यान से सुनना, किसी बुक में ऐसा नहीं दे रखा है साहब। मोटर व्हीकल तीन प्रकार के हो सकते हैं। स्पेशल पर्पज व्हीकल हो सकता है, गुड्स ट्रांसपोर्ट व्हीकल हो सकते हैं, या पैसेंजर ट्रांसपोर्ट व्हीकल हो सकते हैं। और तो कोई कैटेगरी नहीं है। या तो पैसेंजर ट्रांसपोर्ट व्हीकल होगा, या गुड्स ट्रांसपोर्ट व्हीकल होगा, या स्पेशल पर्पज व्हीकल होगा। सर स्पेशल पर्पज से जो किसी स्पेसिफिक पर्पज के लिए होते हैं जिनका दूसरा यूज नहीं किया जा सकता। जैसे कोई क्रेन है, क्रेन के अंदर आप पैसेंजर को ट्रांसपोर्ट थोड़ी ना कर सकते हैं, गुड्स ट्रांसपोर्ट थोड़ी ना कर सकते हैं, क्रेन का काम खोदने का है। कोई ट्रैक्टर है, कोई कंक्रीट मिक्सचर है जिसे सीमेंट वगैरह का सारा मसाला मिक्स किया जाता है, कंस्ट्रक्शन सर्विस में जो यूज होता है, बड़ी बड़ी हाईवाज होती हैं, जेसीबी होती है, ये स्पेशल पर्पस व्हीकल होते हैं। पल्ले गांठ मार लो, इनको जब भी आप बाय करोगे आपको जीएसटी का क्रेडिट मिलेगा, जीएसटी का क्रेडिट मिल जाएगा, क्योंकि ये पर्सनल यूज के लिए नहीं होते, ये हमेशा ही बिजनेस के लिए होते हैं। गुड्स ट्रांसपोर्ट व्हीकल, जैसे आपने कोई ट्रक खरीदा है, सॉरी, जैसे आपने कोई ट्रक लिया है गुड्स ट्रांसपोर्ट करने के लिए, जी सर, आपने कोई बड़ा कंटेनर खरीदा है, आपने लॉरी खरीदी है जिससे आप गुड्स को ट्रांसपोर्ट कर पाओ, ऐसी चीजों का क्रेडिट भी आपको हमेशा मिलेगा। इनका क्रेडिट आप बुक कर सकते हो, अगर आप इनको बिजनेस में यूज करते हैं तो आपको क्रेडिट मिलेगा। सबसे ज्यादा झगड़ा है पैसेंजर ट्रांसपोर्ट व्हीकल पे, जिसमें पैसेंजर ट्रांसपोर्ट करते हैं। जैसे हम गाड़ी में बैठ के जाते हैं तो ये गुड्स ट्रांसपोर्ट व्हीकल नहीं है, पैसेंजर ट्रांसपोर्ट व्हीकल है। अब इसका क्रेडिट मिलेगा या नहीं मिलेगा ये डिपेंड करता है दो बातों पे। तो पैसेंजर ट्रांसपोर्ट व्हीकल की दो कैटेगरी बना दो, क्या उस गाड़ी के अंदर, क्या उस मोटर कार के अंदर, क्या उस मोटर व्हीकल के अंदर मोर देन थर्टीन परसेंट आ सकते हैं, तेरह बंदे से ज्यादा बैठ सकते हैं, मोर देन थर्टीन परसेंट की सीटिंग कैपेसिटी उसके अंदर है, सीटिंग कैपेसिटी।
या तो केस होगा यस का, या तो उसमें तेरह बंदों से ज्यादा आएंगे और या नहीं आएंगे। ध्यान रखना, मैंने मोर देन थर्टीन बोला है, इसका मतलब थर्टीन कवर नहीं है, थर्टीन और लेस यहां पे कवर है और मोर देन थर्टीन यहां पे कवर है। आपने जो भी मोटर व्हीकल खरीदा है अगर उसमें तेरह बंदों से ज्यादा बैठ सकते हैं तो भाई साहब उसका क्रेडिट आपको मिलेगा, उसका क्रेडिट आपको अलाउड है, उसका gst आप वापस ले सकते हैं। क्योंकि तेरह बंदों से ज्यादा की कोई गाड़ी अगर होती है जिसमें तेरह लोगों से ज्यादा लोग बैठते हैं, वो पर्सनल यूज में नहीं आती, वो हमेशा बिजनेस यूज के लिए होती है, तो ऑलवेज आपको क्रेडिट मिलेगा, उसमें कोई चिंता नहीं है। आपने कोई बस खरीदी है जिसमें बीस लोग बैठ सकते हैं, आप उसका gst वापस ले सकते हैं, उसका क्रेडिट ब्लॉक नहीं है। लेकिन अगर आपने कोई नॉर्मल व्हीकल खरीदा है और जिसमें तेरह लोगों से कम बैठते हैं तो आपको क्रेडिट, अब आपको चेक करना पड़ेगा आप हो क्या, फिर आपका बिजनेस देखा जाएगा। अगर आपका बिजनेस ये बिजनेस है तो, तो आपको क्रेडिट मिल जाएगा तेरह लोगों से कम पे भी, और अगर आपका ये बिजनेस नहीं है तो आपको क्रेडिट नहीं मिलेगा। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपका sale purchase of motor vehicle, motor vehicle लाते हो और मोटर व्हीकल ही बेचते हो, गाड़ियां खरीदता हूं गाड़ी बेचता हूं, तो अब इस गाड़ी के अंदर चाहे चार बंदे आए चाहे पांच बंदे आए, मुझे क्रेडिट मिलेगा, मेरे को, मेरे ऊपर तेरह बंदों वाली कंडीशन एप्लीकेबल नहीं है। इसका मतलब ये बिजनेस ऐसे हैं जहां थर्टीन का कॉन्सेप्ट नहीं देखा जाएगा, तेरह लोगों की सीटिंग कैपेसिटी नहीं देखी जाएगी। अगर आपका काम है sale purchase of motor vehicle का, अगर आपका काम ही है पैसेंजर ट्रांसपोर्टेशन का, आप लोगों को ही ट्रांसपोर्ट, पैसेंजर ट्रांसपोर्ट करते हो, या आपने ड्राइविंग स्कूल खोल रखा है, क्या खोल रखा है? ड्राइविंग स्कूल, उसमें आप गाड़ियों का यूज करते हैं एज ए स्टॉक और गाड़ियां एज ए एसेट, और गाड़ी ड्राइविंग सिखाने का अगर आप काम करते हैं, या आप गाड़ियों का आपका रेंटिंग का, लीजिंग का या हायरिंग का बिजनेस है, आप गाड़ियों का किराए पे देते हो, तो आपकी सीटिंग कैपेसिटी बेशक तेरह से कम भी क्यों ना हो तो भी आपको क्रेडिट मिल जाएगा। ये बिजनेस है तो ऑलवेज क्रेडिट, नहीं देखनी सीटिंग कैपेसिटी। लेकिन अगर ये बिजनेस नहीं है तो सीटिंग कैपेसिटी अगर तेरह से ज्यादा है तो ही क्रेडिट मिलेगा। मैं साहब ध्यान सुनो, मैं एक सीए हूं, ना मेरा sale purchase of motor vehicle का काम है, ना मैं पैसेंजर ट्रांसपोर्ट करता, ना मेरा ड्राइविंग स्कूल है। मैंने गाड़ी खरीदी है, मैंने <clears throat> Maruti की ब्रेजा गाड़ी खरीदी है और इस ब्रेजा गाड़ी से डेली मैं ऑफिस में जाता हूं, और मैं चाहूं कि मैं इस गाड़ी के ऊपर जो gst पे करके आया हूं वो gst मुझे वापस मिल जाए, ऐसा कभी नहीं हो सकता। कारण मोटर व्हीकल का क्रेडिट सिर्फ इन्हीं चार बिजनेस को अलाउड है। अगर इनसे, अगर इन ये चार बिजनेस आपके नहीं है तो आपको किसी भी सूरत में क्रेडिट नहीं मिल सकता। हां, फिर दूसरी कंडीशन है, अगर आपने वो व्हीकल खरीदा जिसमें तेरह लोगों से ज्यादा बैठते हैं तो चाहे फिर आपका ये बिजनेस भी क्यों ना हो तो भी आपको क्रेडिट मिल जाएगा। ठीक है सर। सर एक बंदे की शॉप है और शॉप है, उसने अपनी दुकान तक डेली आने जाने के लिए और उसमें कुछ सामान ले जाने के लिए एक गाड़ी खरीदी है, उस गाड़ी के अंदर पांच लोग बैठ सकते हैं, क्या उसको क्रेडिट मिलेगा? तुरंत चेक करें। दो कंडीशन, क्या तेरह लोगों से ज्यादा है? नहीं। क्या इसका काम ड्राइविंग स्कूल का, sale purchase of motor vehicle का, रेंटिंग लीजिंग हायरिंग का है? नहीं। इसको कर, कर, किसी भी कंडीशन में क्रेडिट नहीं मिल सकता। मोटर व्हीकल का कंप्लीट कॉन्सेप्ट मैंने आपको सिखा दिया। ठीक है सर, क्या इसके मैं एग्जांपल भी आपको कराऊं?
लो, अब आप एग्जाम्पल देखते ही बता देना कि इसमें क्रेडिट मिलेगा या नहीं मिलेगा। एबीसी लिमिटेड ने एक वन पैसेंजर व्हीकल खरीदा है जिसकी सीटिंग कैपेसिटी तेरह लोगों से कम की है। Tax credit is not allowed, tax credit नहीं मिलेगा। एबीसी लिमिटेड परचेज ने टू व्हीलर, मैं आपको बता दूं टू व्हीलर का क्रेडिट तो किसी भी कंडीशन में नहीं मिलेगा। टू व्हीलर चाहे आप पैसेंजर ट्रांसपोर्ट करने के लिए हैं, चाहे आप किसी को बाइक चलाना सिखाने हैं, टू व्हीलर का क्रेडिट तो आपको अलाउड ही नहीं किया गया है gst एक्ट के अंदर। तो टू व्हीलर का क्रेडिट भी आपको नॉट अलाउड है। ABC limited purchased one truck, आप तुरंत दिमाग लगाएंगे वन ट्रक, सर ने बताया था special purpose vehicle, truck, goods transport vehicle, JCB, container, concrete mixture, truck, Hyvas, ये सारे स्पेशल पर्पस व्हीकल होते हैं, इनका क्रेडिट आपको अलाउड है। एक्स ने एक मोटर कार खरीदी जिसकी सीटिंग कैपेसिटी तेरह लोगों से ज्यादा है। अब चाहे स्कूल हो चाहे ना हो, चाहे सेल परचेज का काम हो ना हो, जिसने भी गाड़ी खरीद ली तेरह लोगों से ज्यादा की, credit is allowed. ABC limited purchase one truck, credit is allowed. पढ़ते ही तुरंत बस खरीदी है, क्रेडिट इज अलाउड। एक ट्रक खरीदा है ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गुड्स के लिए, credit is allowed. Motor car खरीदी है ड्राइविंग स्कूल, ओहो कहां गया, मोटर कार खरीदी है ड्राइविंग स्किल सिखाने के लिए, क्रेडिट इज अलाउड। एक कार डीलर है, वो गाड़ियां खरीदता है सेल परचेज के लिए, credit is allowed. Cab service वाले ने काम ही कैब का अंदर पैसेंजर ट्रांसपोर्टेशन का होता है, credit is allowed. Driving school वाले ने तेरह गाड़ियां खरीदी है सिखाने के लिए, credit is allowed. ITC on car purchase by car dealer, ITC is allowed. तो आपको पता लग गया कि ये पर्टिकुलर बिजनेस है तो क्रेडिट मिलेगा, अदरवाइज क्रेडिट नहीं मिलेगा। सेकंड कॉन्सेप्ट आपको सिखा देता हूं। मोटर व्हीकल की बात होगी तो हम बात करते हैं वेसल और एयरक्राफ्ट की, वेसल एंड एयरक्राफ्ट। अब एयरक्राफ्ट और वेसल के अंदर भी क्या होते हैं, या तो गुड्स ट्रांसपोर्ट होते हैं या पैसेंजर ट्रांसपोर्ट होते हैं। या तो वेसल और एयरक्राफ्ट के अंदर, वेसल बोलते हैं पानी वाले जहाज को, एयरक्राफ्ट होता है उड़ने वाला, आपको पता है। या तो गुड्स ट्रांसपोर्ट होते हैं या पैसेंजर ट्रांसपोर्ट होते हैं। इनका क्रेडिट, इनका gst भी आपको तभी मिलेगा जब वही बिजनेस आपके हों। या तो आपका ड्राइविंग, ड्राइविंग नहीं, यहां पे क्या बोलेंगे, नेविगेटिंग या एयरक्राफ्ट स्कूल हो, आप प्लेन उड़ाना सिखाते हैं, एयरक्राफ्ट आपका स्कूल है, मतलब आप ट्रेनिंग देते हैं, क्या देते हैं आप, ट्रेनिंग। या आपका sale purchase of vessel and aircraft का बिजनेस है तो आप क्रेडिट बुक कर सकते हैं। या आपका गुड्स ट्रांसपोर्टेशन का बिजनेस है तो आप क्रेडिट बुक कर सकते हैं। या आपका पैसेंजर ट्रांसपोर्टेशन का बिजनेस है तो आप क्रेडिट बुक कर सकते हैं। लेकिन इनके अलावा अगर आपका कोई बिजनेस है, लाइक मेरी एक कंपनी है, एबीसी कंपनी का मैं डायरेक्टर हूं और मेरे पास एक पर्सनल एयरक्राफ्ट है जिससे मैं डेली अपने ऑफिस में जाता हूं, तो आप, आपको इसका क्रेडिट नहीं मिलेगा। सीधी सीधी बात है, इसका क्रेडिट आपको नहीं मिलेगा। थर्ड कॉन्सेप्ट, जिन चीजों का मोटर व्हीकल का, जिन जिन मोटर व्हीकल का, जिन वेसल और एयरक्राफ्ट का मैंने आपको क्रेडिट अलाउड करवाया है, इनसे संबंधित अगर आपने कोई जनरल इंश्योरेंस, सर्विसिंग, अब मोटर व्हीकल है तो उसकी सर्विस भी होगी, अगर वो खराब होगा तो वो रिपेयर भी कराना पड़ेगा, तो इनका रिपेयर का, इनका सर्विसेज का, इनका इंश्योरेंस का और जितने भी खर्चे हैं उनका क्रेडिट भी आपको मिलेगा, उनका क्रेडिट भी आपको मिलेगा। मतलब गाड़ी का अलाउड है तो सर्विस का अलाउड है, अगर गाड़ी का ही अलाउड नहीं है तो सर्विस का या जनरल इंश्योरेंस का क्रेडिट कभी भी आपको नहीं मिलेगा। तीन चीजें आपको क्रिस्टल क्लियर हो चुकी हैं। फोर्थ, चौथी चीज जो सबसे ज्यादा लोगों के दिमाग में डाउट करती है वो है कंस्ट्रक्शन सर्विस। सर हम कंस्ट्रक्शन सर्विस लेते हैं, हम अपना ऑफिस बनवाते हैं, अपना घर बनवाते हैं, तो क्या हमें ईंट, रेती, रोड़ी, सरिया, लोहे का सामान जो खरीदते हैं और हम gst पे करके आते हैं, क्या उसका gst हमें वापस मिलेगा? तुरंत आप दो चीजें देखेंगे। कंस्ट्रक्शन सर्विस अगर आपने ली है तो आपको हो कौन, या तो आप बिल्डर हो जिसका काम ही कंस्ट्रक्शन का है, या तो आप बिल्डर या कॉन्ट्रैक्टर हो, कॉन्ट्रैक्टर वो जो कंस्ट्रक्शन का काम करता है, कॉन्ट्रैक्ट लेता है, या आप नॉन बिल्डर हो, मतलब अदर कैटेगरी में आते हो। अगर आप बिल्डर हो जिसका काम ईंट, रेती, रोड़ी खरीदना लगातार उसका रूटीन का काम है और वो आगे इनसे घर या दुकान या शॉप या कुछ भी बना के बेचता है, तो उस बंदे को ऑलवेज क्रेडिट अलाउड है। मतलब जिसका काम ही कंस्ट्रक्शन सर्विस का है उसको क्रेडिट हमेशा मिलता रहेगा, लेकिन तब क्रेडिट का वही रूल फॉलो करेंगे, अगर आउटपुट टैक्सेबल है तो ही इनपुट टैक्स क्रेडिट मिलता है। मान लो एक बिल्डर ने, बड़ा इंपॉर्टेंट केस करा रहा हूं बेटा, मान लो एक बिल्डर ने ईंटें, रेती, रोड़ी इनपुट खरीदा, कंस्ट्रक्शन मटेरियल खरीदा और उससे खुद का ऑफिस बनाया, खुद का ऑफिस बनाया, इनपुट से उसने जो ऑफिस बनाया, खुद का ऑफिस बनाया, तो इस मतलब किसी ने को सेल नहीं किया, और सेल नहीं किया तो इसने किसी से टैक्स नहीं लिया, और टैक्स ही नहीं लिया तो आउटपुट टैक्सेबल नहीं हुआ, तो इस केस में इसको, इस इन बिल्डर होते हुए भी इसको क्रेडिट नहीं मिलेगा। इसका मतलब आपको ध्यान देना पड़ेगा, चाहे कोई भी क्यों ना हो, चाहे बिल्डर भी क्यों ना हो, अगर वो ईंटें, रेती, रोड़ी खरीद के लाता है तो उसे जो भी बनाएगा वो किसी को सेल करना पड़ेगा, सेल करके सामने वाले से gst गवर्नमेंट को देगा तो, तो इसको इनपुट टैक्स क्रेडिट मिलेगा, अदरवाइज क्रेडिट नहीं मिलेगा। तो बिल्डर अगर पेपर में आपको कंफ्यूज करे, किसी बिल्डर ने अपना खुद का ऑफिस बनाया है, किसी बिल्डर ने अपना खुद का घर बनाया है, क्या उसको क्रेडिट मिलेगा? तो आपका जवाब आएगा नो। दूसरा कॉन्सेप्ट, अगर किसी बिल्डर ने सामान लेके फ्लैट बना के लोगों को सेल किया है, अब उसको क्रेडिट मिल जाएगा 110%। जी सर। अगर आप हैं नॉन बिल्डर, अगर आप हैं कौन? नॉन बिल्डर, आपका काम कंस्ट्रक्शन का नहीं है भाई। जैसे फॉर एग्जांपल मैं सीए हूं, अब मैं आज तक किराए के मकान पे, <clears throat> किराए के ऑफिस पे अपना ऑफिस चलाता था। अब मैंने क्या किया, किसी कंस्ट्रक्शन वाले को बात की कि अब मेरा ऑफिस बना दो भाई, इस ऑफिस में बैठ के, सॉरी, इस ऑफिस में बैठ के मैं अपना सीए का काम किया करूंगा, मेरा खुद का ऑफिस मैं बनवा रहा हूं। अब खुद का ऑफिस बनवाऊंगा तो मुझे ईंटें, रेती, रोड़ी, सरिया जितना भी मटेरियल खरीदना पड़ेगा, जिसने मेरे को बेचा वो gst चार्ज करेगा। तो सवाल है, क्या एक सीए अपना ऑफिस बनवाने के लिए gst चार्ज कर, का क्रेडिट बुक कर सकता है? जवाब आया नो।
क्या आप बिल्डर हैं? नहीं। क्या आपका काम कंस्ट्रक्शन सर्विस का है? नहीं। तो आपको क्रेडिट किसी भी सूरत में नहीं मिलेगा, काम खत्म। सर कोई बंदे ने कोई शॉप बनवाई और शॉप में अपना बिजनेस करेगा तो क्या उसको क्रेडिट मिलेगा? सीधा चेक करो क्या उसका काम कंस्ट्रक्शन का है? नहीं। अगर उसका काम कंस्ट्रक्शन का नहीं है तो उसको क्रेडिट किसी भी हाल में नहीं मिलेगा। इसका मतलब सर दो कॉन्सेप्ट हो गए। अगर आप नॉन बिल्डर हैं, अगर आपका काम कंस्ट्रक्शन का नहीं है तो दो पॉइंट, या तो आपने कंस्ट्रक्शन सर्विस ली है, या तो आपने कंस्ट्रक्शन सर्विस ली है, या आपने रिपेयरमेंट की सर्विस ली है, रिपेयर की, रेनोवेशन की, ऑल्ट्रेशन की, जिसके अंदर आपने कंस्ट्रक्शन कंस्ट्रक्शन नहीं कराया है, बनी बनाई चीजों के अंदर रिपेयरमेंट करवाई है। इन दोनों के कॉन्सेप्ट अलग हैं। अगर आपने कंस्ट्रक्शन सर्विस ली है तो किसी भी सूरत हाल में आपको क्रेडिट नहीं मिलेगा। लेकिन अगर आपने बने बनाए ऑफिस की, अपनी शॉप की रिपेयर करवाई है, रिनोवेशन करवाई है, तो ये एक तरीके का एक्सपेंस है। ये एक तरीका क्या है? एक्सपेंस। तो इस एक्सपेंस के दो तरीके हो सकते हैं। या तो इस एक्सपेंस को आपने पी एंड एल से बुक किया है, इसको खर्चा मानते हुए पी एंड एल से बुक किया है, और या आपने, कॉमर्स के छात्र आपको पता होगा, कैपिटलाइज करना, कैपिटलाइज, या आपने इस खर्चे को कैपिटलाइज कर दिया है, बिल्डिंग या दुकान की कॉस्ट में ऐड करके डेप्रिसिएशन क्लेम कर रहे हो। अगर आपने रिपेयर रेनोवेशन के खर्चे को कैपिटलाइज कर दिया है तो आप कभी भी इसका क्रेडिट नहीं ले पाएंगे, क्रेडिट आपको नहीं मिलेगा। लेकिन अगर आपने बिल्डिंग के या रिपेयर रेनोवेशन में कोई किसी से सर्विस ली और उसने आपसे gst चार्ज किया और आपने इस खर्चे को पी एंड एल में बुक किया है, तो आप उस खर्चे का, उस खर्चे का क्रेडिट ले सकते हैं। इसका मतलब ओरिजिनल कंस्ट्रक्शन क्रेडिट नहीं मिलेगा। रिपेयर का दो केस, या तो रिपेयर के खर्चे को आपने कैपिटलाइज किया है या रिपेयर के खर्चे को आपने पी एंड एल से बुक किया है। अगर रिपेयर के खर्चे को आपने पी एंड एल से बुक किया तो क्रेडिट मिल जाएगा, और अगर आपने कैपिटलाइज किया है तो आपको क्रेडिट किसी सूरत हाल में नहीं मिलेगा। ठीक है सर, ये बात भी हमारी समझ में आ गई। सर एक चीज बताओ, इसका मतलब बेसिक रूल है, अगर आपने कोई इनपुट लेके आए और उस इनपुट से आउटपुट बनाया और आउटपुट के सेल करके, आउटपुट को सेल करके गवर्नमेंट का, गवर्नमेंट का मुंह भर दिया किससे? टैक्स से। अगर आपने आउटपुट पे टैक्स जमा कराया है, सीधा सीधा प्रिंसिपल पेपर में कंफ्यूज होने की कोई जरूरत नहीं, अगर आपने आउटपुट पे गवर्नमेंट का टैक्स जमा करा दिया तो आपको इनपुट पे जो आपने टैक्स पे किया था उसकी छूट मिलेगी। अगर ये कंडीशन यहां खराब हो गई, आपने आउटपुट पे गवर्नमेंट को टैक्स जमा नहीं कराया, तो किसी भी कंडीशन में आपको टैक्स की छूट नहीं मिलेगी। एग्जांपल देता हूं, मैं सामान लेके आया, मैं इनपुट लेके आया और वो इनपुट मेरे स्टोर में पड़ा पड़ा आग लगी और इनपुट राख हो गया, वो माल जल गया, तो फटाफट बताइए क्या मैंने उससे आउटपुट बनाया? No sir. क्या मैंने उस आउटपुट को सेल किया? No sir. क्या मैंने उस आउटपुट को सेल करके गवर्नमेंट को टैक्स जमा कराया? No sir. जब ये आउटपुट आपका टैक्सेबल नहीं हुआ तो इस, इस इनपुट का जब आपने सामान खरीदा था तो आपने आईटीसी बुक किया होगा, तब तो ये सोच के बुक किया होगा कि फ्यूचर में इसे सामान बनाऊंगा, कस्टमर से gst चार्ज करूंगा और आईटीसी ले लूंगा, लेकिन कुछ ऐसा हुआ ही नहीं। तो अब इस आईटीसी को आपको रिवर्स करना पड़ेगा, बुक से वापस डिस्ट्रॉय करना पड़ेगा, ये आईटीसी आप बुक नहीं कर सकते।
इसका मतलब सर जो इनपुट मैं खरीद के लाया, अगर उससे मैंने फ्री सैंपल बांट दिया, फ्री सैंपल, फ्री सैंपल का मतलब मैंने कस्टमर से gst चार्ज नहीं किया, अगर ये इनपुट मेरा स्टोलन चोरी हो गया, अगर ये इनपुट मेरा फायर से जल गया, अगर ये मेरा इनपुट पड़ा पड़ा वैसे क्वालिटी इसकी खराब होगी और ये यूजेबल नहीं रहा, कोई भी केस हो, क्या आपने तुरंत चेक करना आउटपुट बनाया? नो। आउटपुट नहीं बनाया तो सेल भी नहीं हुआ, बिल्कुल। और आउटपुट सेल भी नहीं हुआ तो कस्टमर से gst भी नहीं आया, बिल्कुल। तो अगर ये काम नहीं हुआ तो आपको इस इनपुट का क्रेडिट नहीं मिलेगा। जी सर। नेक्स्ट, अगर आप इनपुट लाए, अगर आप कोई चीज लाए और आपने वो चीज बिजनेस के लिए यूज ना करके, बिजनेस के लिए यूज ना करके आपने उसको पर्सनल यूज कर लिया, पर्सनल यूज कर लिया, फिर चेक करें मेरे वाली कंडीशन, पर्सनल यूज किया तो क्या आपने सेल किया? नो। क्या आपका gst आया? नो। तो फिर क्रेडिट किस नाम का? फॉर एग्जांपल मैं एसी का डीलर हूं, मैं एसी बेचता हूं, मैं एसी लाया दिल्ली से, दिल्ली से जब मैं एसी लाया तो एसी के ऊपर जिस मैंने आईटीसी बुक कर लिया, अब एक एसी मैंने घर भेज दिया, क्या जो घर भेजा है क्या मैंने घर से gst चार्ज किया है? नो। क्या गवर्नमेंट के पास gst गया है? नो। तो आपको इस आईटीसी का क्रेडिट नहीं मिल सकता। सीधा सीधा नियम है, अगर आप आउटपुट पे गवर्नमेंट को टैक्स दोगे, मतलब गवर्नमेंट को अगर खून दोगे, आउटपुट पे खून दोगे, तो आपको आईटीसी नामक आजादी मिलेगी। तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा, ये नारा बिल्कुल फिट बैठता है क्या? अगर आपका आउटपुट पे आपने टैक्स दे दिया गवर्नमेंट को तो ही आपको इनपुट की छूट मिलेगी। और किसी भी वजह से अगर आप आउटपुट नहीं बना पाए, आपका आउटपुट खराब हो गया, आपका आउटपुट चोरी हो गया, आपने आउटपुट पर्सनल यूज कर लिया, आपने आउटपुट के फ्री सैंपल बांट दिए, गवर्नमेंट कहती है मेरे को तो खून नहीं मिला, तो आपको क्रेडिट किस नाम का? आपको क्रेडिट नहीं दिया जाएगा। क्लियर? ठीक है सर। जो लोग कंपोजिशन स्कीम में आते हैं, जो लोग कंपोजिशन स्कीम में आते हैं, अरे कंपोजिशन स्कीम में वो लोग आते हैं जो ना तो टैक्स चार्ज कर सकते हैं और ना क्रेडिट बुक कर सकते हैं, तो भी आपके लिए सारे क्रेडिट ब्लॉक हो जाएंगे, आप क्रेडिट बुक नहीं कर सकते, इस बात का भी ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट, अगर आप एनआरटीपी हैं, NRTP non resident taxable person है, कौन आप? Non resident taxable person. इन लोगों को साफ बोल रखा है अगर आप गुड्स या सर्विस इंडिया से परचेज करेंगे, नॉन रेजिडेंट टैक्सेबल पर्सन जिसका फिक्स प्लेस ऑफ बिजनेस नहीं होता इंडिया में, अगर आप यहां से गुड सर्विस खरीदेंगे और यहीं पे सप्लाई कर रहे हैं तो आपको आईटीसी किसी भी सूरत हाल में नहीं दिया जाएगा। एग्जाम के लिए याद रखना, अगर ये इंपोर्ट करते हैं गुड्स का, क्या करते हैं? इंपोर्ट करते हैं, तो ये इंपोर्ट का केस ही ऐसा है जहां पे इनको क्रेडिट अलाउड किया गया है। ठीक है सर। सर एक चीज बताओ, आपने सारी चीजें सिखाई, अब ये रूल हमने रट लिया, अगर आउटपुट पे हम खून देंगे तो इनपुट की हमें आजादी मिलेगी, गवर्नमेंट को खून नहीं दिया तो आजादी नहीं मिलेगी। इस रूल की कोई एक्सेप्शन है? बिल्कुल, एक इस रूल की एक्सेप्शन है जहां खून भी नहीं देंगे तो भी आजादी मिल जाएगी, और उस रूल का नाम है zero rated supply. Zero rated supply. Sir zero rated supply नाम जचा नहीं, जीरो रेटेड सप्लाई का मतलब होता है जो माल आपने एक्सपोर्ट कर दिया, या तो एक्सपोर्ट कर दिया या एसईजेड को सेल कर दिया। एसईजेड स्पेशल इकोनॉमिक जोन जो किसके लिए बनाए जाते हैं, वो सारा माल जो एक्सपोर्ट किया जाता है इसके लिए एक स्पेशल एरिया डेजिग्नेट कर दिया जाता है, जिसको बोलते हैं special economic zone. Ultimately export को बढ़ावा देने के लिए जब भी आपने माल बेचा है तो आपको एग्जांपल करके दिखाता हूं। मैं किसी से सामान लेके आया, जिससे सामान लेके आया उसने, सॉरी, जिसने सामान बेचा है, एक सेकंड, उसका तो आउटपुट है और मेरे लिए क्या बन गया वो इनपुट। मैं रॉ मटेरियल लेके आया और उससे मैंने फाइनल प्रोडक्ट बनाया और फाइनल प्रोडक्ट बना के मैंने एक्सपोर्ट कर दिया। और एक रूल है export the goods not the taxes, क्योंकि हम अपने एक्सपोर्ट पे इंसेंटिव देते हैं, हम अपने एक्सपोर्ट्स को बढ़ावा देना चाहते हैं। हमारी इंपोर्ट बहुत ज्यादा और एक्सपोर्ट बहुत कम है, तो गवर्नमेंट कहती है एक्सपोर्ट पे हम टैक्स नहीं लेंगे। तो आपका आउटपुट टैक्स नहीं दिया, आपने गवर्नमेंट को खून जमा नहीं कराया। लेकिन जब आपने किसी से माल खरीदा था, जब आपका इनपुट है तो किसी का क्या था वो आउटपुट, उसने तो आपसे gst चार्ज किया था। मैं जितना भी सामान खरीद के लाया था लोकल वेंडर से, उन सबने मेरे से क्या चार्ज किया था, gst, और मैंने उसका क्या बुक कर लिया था, आईटीसी। अब आईटीसी जब मिलता है जब आपका आउटपुट टैक्सेबल होता है, लेकिन आपके तो एक्सपोर्ट पे टैक्स ही नहीं है। अब क्या होगा, ये आईटीसी आपको वापस कर दिया जाएगा, रिवर्स नहीं रिफंड कर दिया जाएगा। मतलब ये ऑल एक एक्सेप्शन है कि बिना खून दिए भी आपको आईटीसी बुक भी करवाया और आपको कैश में वापस भी कर दिया, रिफंड भी कर दिया गया। अदरवाइज किसी भी केस में अगर आपका आउटपुट टैक्सेबल नहीं है तो आपको आईटीसी रिवर्स करवाया जाता है, बुक ही नहीं करने दिया जाता। ठीक है सर, मैं फटाफट बुक से मैच करा देता हूं इन चीजों को। अगर आपका मोटर व्हीकल से संबंधित कोई general insurance, servicing, repair, aircraft maintenance हुआ है तो उसका क्रेडिट भी आपको मिल जाएगा। कंस्ट्रक्शन सर्विस का कॉन्सेप्ट मैं सिखा चुका हूं, वीडियो को दोबारा देख लेना, या तो आप बिल्डर हैं या नॉन बिल्डर हैं। अगर आपका काम ही कंस्ट्रक्शन का है, अगर आपका काम ही कंस्ट्रक्शन का है तो, तो आपको क्रेडिट मिलेगा। नॉन कंस्ट्रक्शन के केस में आपको किसी भी सूरत हाल में क्रेडिट नहीं मिलेगा। हाँ, अगर आप बिल्डर भी हैं तो भी आपको देखा जाएगा आपने दूसरों के लिए काम किया, खुद के लिए काम किया। अगर खुद के लिए काम किया फिर से नो क्रेडिट, और दूसरों के लिए काम किया तो क्रेडिट आपको मिल जाएगा। एग्जाम्पल यहां पे दे रखी है, जैसे मैं आपको करवाना चाहूं, एबीसी लिमिटेड है जिसने कॉन्ट्रैक्ट दिया है एक्स वाई जेड लिमिटेड को अपनी ऑफिस बनाने के लिए। सबसे पहले ये देखो, क्या एबीसी लिमिटेड का काम कंस्ट्रक्शन का है? नहीं, तो इसको किसी भी कंडीशन में क्रेडिट नहीं मिलेगा। एबीसी लिमिटेड ने जितना भी माल खरीदा है उसका आईटीसी not allowed नहीं मिलेगा। मिस्टर ए एक बिल्डर है, बिल्डर है सर, उसने बिल्डिंग बनाई है, लेकिन किसके लिए? खुद के लिए, दूसरों के लिए? खुद के लिए, तो क्रेडिट नहीं मिलेगा। He is not entitled to input tax credit. Z limited एक डेवलपर है, वो कमर्शियल और रेजिडेंशियल यूनिट बनाता है, उसने कॉर्पोरेट ऑफिस बनाया और उठा के दूसरे को बेच दिया, तो क्रेडिट यहां पे क्या हो गया? अलाउड हो गया। एबीसी कंपनी मटेरियल बाय करती है ऑफिस बिल्डिंग के लिए, एबीसी कंपनी का काम कंस्ट्रक्शन का नहीं है, उसने ऑफिस बिल्डिंग बनवाई है ताकि अपना स्टाफ को वहां पे रख सके, इस केस में इसको क्रेडिट नहीं मिलेगा। आपको तो सीधा चेक करना बिल्डर है या नहीं है, बिल्डर नहीं है तो क्रेडिट किस नाम का, ठीक है सर। तो ये सारे केस मैं आपको करवा चुका हूं। अगर आप कंपोजिशन स्कीम में है तो भी आपको क्रेडिट नहीं मिलेगा, क्योंकि कंपोजिशन स्कीम में बंदा नाम नाम का रजिस्टर्ड होता है अंडर सेक्शन 10, ना तो वो टैक्स इनवॉइस काट सकता, ना वो आईटीसी बुक कर सकता। अगर आप नॉन रेजिडेंट टैक्सेबल पर्सन है तो मैंने आपको बता दिया जितने भी गुड्स सर्विस आप इंडिया से खरीदेंगे और इंडिया में सप्लाई करेंगे आपको आईटीसी नहीं मिलेगा। हाँ, अगर आप गुड्स इंपोर्ट करते हैं तो आपको आईटीसी मिल जाएगा। अगर आपने गुड्स खरीदी और पर्सनल यूज कर ली तो आपने किसी को सेल ही नहीं करी, और दूसरे को जब सेल ही नहीं करी तो आपने टैक्सी जमा नहीं कराया, और टैक्सी जमा नहीं कराया तो कोई खून ही नहीं दिया तो आजादी किस नाम की। जो भी आपने गुड्स खरीदी वो लॉस्ट हो गई, स्टोलन हो गई, डिस्ट्रॉय हो गई, राइट ऑफ हो गई, डिस्पेंस हो गई, किसी भी कारण से गिफ्ट बांट दी, फ्री सैंपल बांट दी, कुछ भी किया, टैक्स तो नहीं दिया ना। अगर आउटपुट पे टैक्स नहीं दिया तो वो इनपुट का क्रेडिट आपके लिए क्या हो जाएगा, ब्लॉक हो जाएगा। फिर नेक्स्ट कॉन्सेप्ट था जीरो रेटेड सप्लाई क्या होती है, मैं आपको बता दिया। जब हम एसईजेड को माल सप्लाई करते हैं या डायरेक्ट एक्सपोर्ट कर देते हैं तो जो हमने इनपुट पे टैक्स दे रखा होता है वो हमें यूं का यूं रिफंड मिल जाएगा। बेशक हमें खून ना दिया हो तो भी हमें आजादी मिल जाती है in case of export. Export the goods not the taxes. तो ये कॉन्सेप्ट था आपका कंप्लीट। जैसे एक क्वेश्चन दे रखा है यहाँ पे, एबीसी कंपनी इलेक्ट्रिक ट्रांसफार्मर खरीदे मैन्युफैक्चरिंग करने के लिए, क्रेडिट मिल जाएगा, क्या दिक्कत है। ट्रक खरीदे, गुड्स ट्रांसपोर्ट व्हीकल, क्रेडिट मिल जाएगा, क्या दिक्कत है। रॉ मटेरियल खरीदा, क्रेडिट मिल जाएगा, क्या दिक्कत है। लेकिन कन्फेक्शनरी आइटम, इसमें एक पॉइंट मेरा रह गया, मैं बता दूं आपको, एक पॉइंट छूट गया, इंपॉर्टेंट था वो पॉइंट, चलो इसमें नहीं है तो मैं बता देता हूं। अगर आपने, अगर आपने कोई इनपुट लिया, लाइक आपका, आप एम्प्लॉयर हैं, आप कौन है, एम्प्लॉयर, आपने अपने एम्प्लॉय के लिए को पूरा दिन काम करते करते थक गए थे, आपने खाना खिलवा दिया। जब आपने खाना मंगवाया होगा किसी ने तो आपको खाना बेचा होगा, उसका तो ये क्या था आउटपुट, उसने खाने के ऊपर आपने 100 थाली मंगवाई तो उसने क्या किया, चार्ज किया होगा जीएसटी। क्या ये एम्प्लॉयर इस खाने के ऊपर जीएसटी बुक कर सकता है? नो। आपके एम्प्लॉय ना धो के नहीं आते थे, आपने सभी का ब्यूटी पार्लर में क्या करवा दिया, मेकअप करवा दिया, क्या आपको क्रेडिट मिलेगा? नो। आपने सभी एम्प्लॉय थोड़ा सा रिफ्रेश करने के लिए सभी को क्लब ले गए और उनको मूवी दिखा दी, मूवी की जब आपने टिकटें खरीदी होंगी तो आपसे जीएसटी चार्ज हुआ होगा, क्या आपको क्रेडिट मिलेगा? नो। भाई सीधा सीधा सिस्टम है, जो आपने सर्विस ली है उसका आउटपुट से लिंक क्या है, अगर उसका आउटपुट से कोई लिंक नहीं है तो आपको क्रेडिट नहीं मिलेगा, कोई क्रेडिट आपको नहीं मिलेगा। जो ये एम्प्लॉय काम कर रहे थे उसमें इस मूवी का, इस पिज्जा का, जो इसका ब्यूटी आर्टिस्ट के पास इनका मेकअप करवाया है, उसका आउटपुट से कोई लिंक नहीं है। जब तक आपका इनपुट से आउटपुट का कोई कनेक्शन ना हो और आपका आउटपुट टैक्सेबल ना हो, आपको किसी प्रकार का क्रेडिट नहीं मिलेगा। लेकिन यहां भी एक एक्सेप्शन है, एक एक्सेप्शन यहां भी है। अगर एम्प्लॉयर ने ये जो फूड सर्विस आपको दी है, जो क्लब सर्विस आपको दी है, जो एंटरटेनमेंट सर्विस आपको दी है, आप पेपर में चेक करेंगे ये ऑब्लिगेटरी है ऑब्लिगेटरी है या नॉन ऑब्लिगेटरी है? सर ये थोड़ा सा समझ में नहीं आया। बेटे जो सर्विस उसने आपको दी है ये कॉन्ट्रेक्चुअल दी है। पहले जब आप नौकरी करने के लिए आए थे तो एग्रीमेंट में लिख रखा था आपको खाना खिलाना, आपको मूवी दिखाना मेरा इस एग्रीमेंट का पार्ट है, तो तो आपको एम्प्लॉयर को उसका क्रेडिट मिल जाएगा। लेकिन अगर ये नॉन कॉन्ट्रेक्चुअल है तो कभी भी इसका क्रेडिट नहीं मिलेगा। तो पेपर में आपको ये भी चेक करना है क्या वो जो फूड सर्विस दी गई है, जो खाना खिलाया गया है, जो ब्यूटी ट्रीटमेंट दिया गया है, जो क्लब में भेजा गया है, वो कॉन्ट्रैक्ट के तहत भेजा गया है या बिना कॉन्ट्रैक्ट भेजा गया है। अगर कॉन्ट्रैक्ट के तहत भेजा गया है तो एम्प्लॉयर gst बुक कर सकता है, लेकिन अगर बिना कॉन्ट्रैक्ट के अगर ऐसी सर्विस दी गई है जिनका फाइनल प्रोडक्ट से कोई कनेक्शन नहीं है तो ऐसी चीजों के ऊपर क्रेडिट नहीं मिलेगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत।